Hello friends, most welcome to my channel beauty and hair styles. आज मैं आपके लेके आई हूँ कि आपको Bridal Base कैसे रेडी करना है। तो ये मैं आज आपको करके दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इससे पहले जो क्लास ली थी वो ये थी कि स्किन प्रिपरेशन कैसे करनी है। उसके बाद जो क्लास ली थी वो मैंने प्राइमर के ऊपर ली थी और प्राइमरिंग करके दिखाया था, सीरम करके दिखाया था, ठीक है। सीरम कैसे यूज़ करना है प्राइमर से पहले, बाद में, और किस तरह से यूज़ करने हैं। तो आज की जो हमारी क्लास है वो ये है कि आपको बेस कैसे बनाना, देखते हैं कि बेस कैसे आपको प्रिपेयर करना है। तो मैंने यहाँ पे मिक्सिंग के लिए एक प्लेट ली है, स्टील की प्लेट है। यहाँ पे आ, मैंने प्राइमर किया हुआ है, सी टी एम प्राइमर, यानी कि स्किन प्रिपरेशन की हुई है, प्रेप किया हुआ है और प्राइमर किया हुआ है। डायरेक्ट बेस पे चल रही हैं। तो मैंने यहाँ पे अपना फाउंडेशन लिया है। देखिए फाउंडेशन आपके पंप में आते हैं, कुछ फाउंडेशन मैंने पंप में लिया है। और इसमें ना क्या होता है कि आपको कितने पंप लेने हैं। मेरे, मुझे अपने यहाँ पे टू पंप लूँगी मैं, यहाँ पे इसके टू पंप मैंने लिए हैं अपने फाउंडेशन के, यहाँ पे टू पंप्स लिए हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे क्या करना है, अब देखिए ये जो फाउंडेशन है बहुत लाइट है। ऐसे तो मेरे पास मेरी स्किन टोन का भी फाउंडेशन शेड है, ठीक है। ये देखिए जो मेरे पास क्रियोलोन का सुप्रा है, यहाँ पे मेरे पास मेरी शेड का है, यहाँ पे एफ एस, ये पास ट्वेंटी टू भी है, एफ एस थर्टी एट ये प्रॉपरली मैच होगा, और ये एफ एस ट्वेंटी नाइन ये भी मेरी स्किन पे प्रॉपरली मैच है। लेकिन मैं अभी ये यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैंने क्या किया है कि यहाँ पे अपना फाउंडेशन लिया है, तो शेड बनाऊंगी। जब भी आप आज की क्लास में मैं सारा क्लियर करूँगी कि आपको बेस के बारे में सब कुछ बताऊंगी, सब कुछ प्रॉपरली बताऊंगी। तो सबसे पहले क्या करते हैं, कलर करेक्शन। सिर्फ बेस की क्लास है, कोई आई शेडो नहीं, कोई कुछ नहीं। बेस कैसे रेडी करना है, दैट इज़ सब वेरी इंपॉर्टेंट। तो कलर करेक्शन, अगर आपके यहाँ पे सर्कल्स हैं, डार्क सर्कल्स, एक्चुअली वो डार्क सर्कल्स ब्लैक कलर के नहीं होते हैं, वो होते हैं ब्लू कलर के। हमारा जो ब्लड होता है ना वो रेड कलर का होता है, जो कि नर्व्स में से यहाँ से जाता है, उसके साथ मिलके एक कलर क्रिएट करता है जो कि ब्लू कलर होता है, ठीक है। ऐसे मेरे डार्क सर्कल प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिनकी है तो उनको ऑरेंज कलेक्टर थ्री ज़ीरो थ्री का यूज़ करना है। ब्लू का ऑपोजिट होता है ऑरेंज। कलर व्हील में देखना, ब्लू कलर का ऑपोजिट कलर, उल्टा कलर जो होगा वो ऑरेंज कलर होगा। इस वजह से डार्क सर्कल पे ऑरेंज कलर लगाना है।
अगर आपको रेड कलर की प्रॉब्लम है, यानी जैसे रेड कलर की प्रॉब्लम कौन से, पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है, रेड स्पॉट्स हैं या पिंपल्स हैं, तो अगर आप उस पर ऑरेंज करेक्टर लगा दोगे तो वो आपके पिंपल्स और ज़्यादा विजिबल हो जाएंगे। विजिबल हो जाएंगे ना, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ऑरेंज तो लगा नहीं सकते, उसके लिए आप लगाओगे ग्रीन। रेड का उल्टा कलर, ऑपोजिट कलर देखिए कौन सा, रेड का ऑपोजिट कलर क्या है, ग्रीन है, तो आप ग्रीन का यूज़ करें अगर पिंपल की प्रॉब्लम है। अगर कोई येलोनेस है फेस पे, येलोनेस, कोई येलो कलर की कोई प्रॉब्लम है, बहुत कम होती है वैसे तो ये, लेकिन अगर है तो येलो का उल्टा ब्लू, कौन सा था, ब्लू या पर्पल, वो लगाएं, ठीक है। तो ये किसके अकॉर्डिंग चूज करना है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग। जहां हमारे ऑपोजिट कलर कलर करेक्शन करते हैं वैसे ही काम भी आते हैं। जैसे कि रेड लहंगा डाला है, अगर आप ग्रीन कलर, उल्टे कलर की ज्वेलरी डालते हैं ग्रीन कलर की, तो बहुत अच्छी लगती है। या फिर रेड कलर को सप्रेस करने के लिए भी ग्रीन लगाया जाता है, तो दोनों काम करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप होता है कलर करेक्शन का। इस क्लास में ये टोटली बेस के बेस किस तरह से रेडी करना है उस पर जो है डिपेंड करती है, पूरी क्लास इस चीज़ पे बेस्ड है। तो मैं आपको पूरी क्लास आज पूरी डिटेल में दे रही हूँ। तो आपने क्या करना है, जैसे कि मैंने करेक्टर लिया है, दिस वन दिस वन यहाँ पे लगाया, बिल्कुल उतना ही करेक्टर लगाना है जितनी रिक्वायरमेंट है, थोप थोप के नहीं लगाना। This one and this one. मेरे जो फेस पे इस तरह की प्रॉब्लम है नहीं, मेरे फेस पे जो ये जो प्रॉब्लम है ना, डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको जस्ट लगा के बताऊंगी। आपको कभी भी इसको यहाँ नहीं लेके जाना, इस एरिया में नहीं लेके जाना, प्रॉब्लम नहीं है तो मत लेके जाएं, आपका फेस बहुत ही ज़्यादा फ्लैट लगेगा। इस एरिया में रखना है। क्यों लगाया है? अगर डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है या ब्लू कलर की कोई प्रॉब्लम है, ब्लू कलर किस में होता है, डार्क सर्कल्स में ब्लू होता है। अब यूज़ करेंगे हम ब्लेंडर का यूज़। अब ब्लेंडर में क्या होता है, एक होता है वेट और एक होता है डैम्प, इनमें फ़र्क क्या है? ये जो है ना, ये वेट है, वेट यानी गीला है। लेकिन अब देखिए कौन सी ब्लेंडर को हमेशा गीला करके यूज़ करना है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है। अब आप इमेजिन नहीं कर सकते इस ब्लेंडर के अंदर कितना पानी है। जो एक अच्छी कंपनी के ब्लेंडर्स होते हैं, जब आप उन्हें पानी में डालते हैं तो वो अपनी जितना वो साइज़ होता है उनके साइज़ से डबल हो जाते हैं, अच्छी कंपनी के ब्लेंडर्स, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि आपके ब्लेंडर्स के ऊपर छोटे-छोटे से स्पॉट आ जाते हैं, हल्के हल्के से, उसे बोलते हैं एल्गी।
अगर एल्गी आ जाए आपके ब्लेंडर पे, छोटे-छोटे दाने आ जाएं, तो उस ब्लेंडर को बिल्कुल भी यूज़ मत करें, उसको फेंक दे, वो ब्लेंडर हो गया है ख़राब। ठीक है, आप ब्रशेज़ का यूज़ कर सकते हैं, आप ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ब्रशेज़ दिखाऊं तो आप देखिएगा, तो आप ब्रशेज़ का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो हर एक तरह के जो ब्रश हैं आपके पास अवेलेबल होने भी चाहिए, ज़रूर होने चाहिए। ये देखिए, इस तरह के ब्रशेज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। तो ब्लेंडर को जब भी आपने यूज़ करना है, गीला करके यूज़ करना है, सूखा यूज़ नहीं करना, आपका पैची हो जाएगा मेकअप, ब्लेंड भी नहीं होगा। नेक्स्ट चीज़ कि आपको क्या करना है, वेट ब्लेंड, ये वेट है, इसको डैम्प करना है। वेट ब्लेंडर को यूज़ मत करें। डैम्प मीन्स टू से अगर आप इसे निचोड़ेंगे, देखिए इसमें से कितना सारा पानी जो है वो निकल रहा है, है ना। अब देखिए इस ब्लेंडर के अंदर कितना पानी था, पहले ये कप जो था वो खाली था और अब इसमें से कितना पानी निकल रहा है, निकल रहा है ना। अब देखिए कितना पानी निकला है ना। और ये जो ब्लेंडर है ये है डैम्प, पहले क्या था, ये वेट था, अब ये हो गया है डैम्प। समझ में आया? तो ये जो है, जो इसके अंदर था, जो अभी अभी हमने निकाला है, कितना पानी था इसके अंदर, तो इसको अच्छे से निचोड़ लें, ठीक है। और इस तरह के ब्लेंडर को आपने यूज़ करना है। नेक्स्ट इसको हम करेंगे सेपरेट और इसको हम करेंगे ब्लेंड इसकी हेल्प से, like this, damp damp dab dab formation में, डैप डैप फॉर्मेशन में। अब देखिए जब हमने डैप डैप फॉर्मेशन में क्लियर, ये ब्लेंड हो गया ना, प्रॉपरली ब्लेंड हुआ, डैप फॉर्मेशन। अब देखिए आपको पता लग रहा है बिल्कुल लाइट से शेड आ रही है ऑरेंज की, और ये हो गया है ब्लेंड, और यही हमने करना था, ठीक है। और सेम इसको भी आपने डैप फॉर्मेशन में इसको ब्लेंड करना है, डैप। अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तब भी आप ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करेंगे। अगर कई पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनकी आईज़ के यहाँ पे भी पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम होती है, तब भी आप क्या यूज़ करेंगे, ऑरेंज करेक्टर का यूज़ करेंगे आईज़ पे भी, ठीक है। अगर प्रॉब्लम नहीं है तो मत कीजिए, और बिल्कुल डैप डैप करके इस तरह से आपने इसे ब्लेंड करना है, और ये ब्लेंड हो गया है। ब्लेंड करते वक्त आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको ऐसे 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 ब्लेंड नहीं करना, जहाँ पे प्रॉब्लम है वहीं पे ही ब्लेंड करें, और जगह फैलाने की कोशिश ना करें उस चीज़ को। ये आपका फर्स्ट था, ये आपका कलर करेक्शन का हो गया।
ठीक है, अब हम चलते हैं फाउंडेशन पे। अब देखिए, मैंने मैंने आपको कहा कि मेरे पास मेरी शेड का फाउंडेशन पड़ा है, लेकिन सबके पास सबकी शेड का फाउंडेशन नहीं होता। जब भी आप फाउंडेशन मार्केट से बाय करने जाते हो तो आपको हमेशा एक या दो शेड लाइटर फाउंडेशन ही मिलेगा। यानी कि जब वो आपको देंगे तो लाइटर फाउंडेशन ही देंगे, लेकिन आपको वो बाय नहीं करना है, डोंट बाय इट. अब देखिए, अगर मैं इस फाउंडेशन को लगाती हूँ तो कितना लाइट है, है ना, कितना ज़्यादा लाइट है। तो अगर मैं ये लगाऊंगी ना, अगर आप लाइट फाउंडेशन लगाओगे तो आपका मेकअप थोड़े टाइम बाद ग्रे हो जाता है, तो आपको लाइट फाउंडेशन यूज़ नहीं करना। अगर आपके पास लाइट फाउंडेशन है तो आपको क्या करना है, इसे डार्क करना है। मेरे पास मेरी शेड का फाउंडेशन है, वो लगा सकती हूँ। जस्ट आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे लाइट शेड का फाउंडेशन लिया है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक डार्क शेड लिया है, मेरे पास यहाँ पे फाउंडेशन की एक डार्क शेड है। डार्क शेड का मतलब ये नहीं है कि आपको बहुत ही ज़्यादा डार्क लेना है, जितनी रिक्वायरमेंट है आप उतना डार्क, डार्क के साइड जाएं। ये देखिए, मैंने एक डार्क शेड, ये देखिए, ये जो है डार्क शेड है, है ना, डार्क है ना ये। और इसको मुझे मिक्स करना है, इस शेड को मैं इसके अंदर मिक्स कर रही हूँ। देखिए दोनों शेड्स में कितना डिफरेंस है। और इस शेड को मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। जब तक ये आपको इसकी क्वांटिटी इसके अकॉर्डिंग रखनी है कि तब तक डार्क शेड को मिक्स करना है जब तक आपको अपनी शेड ना मिल जाए। देखिए मुझे अब तक अपनी शेड नहीं मिली है, तो ऑफ कोर्स मुझे थोड़ा सा और डार्क जो है वो इसमें ऐड करना पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि मुझे मेरी शेड नहीं मिली। तो ये अभी भी लाइट है, तो मैं इसे अच्छे से प्रॉपरली मिक्स करूँगी। अगर आपका स्पैचुला की हेल्प से मिक्स करते हैं, स्पैचुला नहीं है तो आप ये मिक्स कर सकते हैं। आप देखिए, ये देखिए, ये अभी भी लाइट है, है ना, लाइट है ना। अगर मैं लगाऊंगी तो ये लाइट लगेगा। तो देन मुझे थोड़ा सा और डार्क चाहिए, तो मैं इसमें थोड़ा सा और डार्क कर रही हूँ। डार्क अपनी शेड तक लाना है आपने ये, तो आपको पता लग जाएगा। अब देखिए, अब ये मेरी शेड पे आया है, मैंने इसमें काफ़ी डार्क मिक्स किया तो अब ये मेरी शेड पे आया है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें लगाना है, इसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपने जस्ट ये देखिए मेरी शेड पे है ये, आपने इसको इस तरह से अप्लाई करना है अपने फेस पे, ठीक है। बाकी हम बाद में लगा लेंगे। ये देखिए हमने अप्लाई किया। अब हमने लेना है ब्लेंडर, ब्लेंडर के हाथ से आपने इसे ब्लेंड कर लेना है डैप डैप फॉर्मेशन में। आपको करना है डैप फॉर्मेशन रखनी है।
अभी हम ये एरिया छोड़ रहे हैं और बाकी एरिया पे हम यहाँ पे इसे ब्लेंड कर रहे हैं। आप देखिएगा कि जो अगर आप इसको ना कभी सूखे से करके देखिएगा, जब सूखे से करोगे ना, सूखे ब्लेंडर से, तो क्या होगा, ये आपका जो फाउंडेशन है ना वो पैची हो जाएगा, जो आपका मेकअप है ना वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो आपने क्या अच्छे से प्रोडक्ट लेना है और इसे करना है ब्लेंड। प्रोडक्ट लेने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें अगर आप एक अच्छे से बेस सेट करना चाहते हैं तो। बात यह है कि आप जितना अच्छे से ब्लेंड करेंगे आपका बेस उतना ही ज़्यादा अच्छे से सेट होगा। देखिए अब पता लगा नहीं ना, पता लगा कितना लाइट शेड का फाउंडेशन था और वो मेरी स्किन के साथ मैच हो गया और मेरी स्किन में उसका पता भी नहीं लगा कि फाउंडेशन कहाँ गया। आइज़ देखिए, अभी मैंने आइज़ पे नहीं किया है, तो मुझे क्या करना है, मुझे एक्चुअली थ्री पंप लेने चाहिए थे, मेरा जो फाउंडेशन है वो ख़त्म हो गया, तो मैं बिल्कुल आइज़ पे बहुत कम लगा रही हूँ। कुछ पर्सन्स ऐसे होते हैं जो आइज़ का मेकअप पहले कर लेते हैं, कुछ पर्सन्स ऐसे होते हैं जो आई का मेकअप बाद में करते हैं। ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आप कब करना चाहते हैं। मैं अपना आइज़ का मेकअप बाद में करती हूँ, अपने बेस को सेट करने के बाद। अब ये तो है, अब आपका देखिए आपका जो फेस है इसके अकॉर्डिंग फ्लैट हो गया है। अब देखिए फीचर्स हाइड हो जाते हैं हमारे फेस के। अब देखिए हमारे फेस के ना सारे फीचर्स हाइड हो जाते हैं, ठीक है ना। अब आपने क्या करना है, अब मेरे कुछ पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनको एक लाइट और थोड़ा लाइट चाहिए होता है, यानी कि उनको मेकअप थोड़ा लाइट चाहिए होता है। तो अब आपको क्या करना है, लाइट के लिए आपने अगर आपको मेकअप थोड़ा और लाइट चाहिए तो आप यहाँ पे एक शेड लाइटर, ज़्यादा लाइट मत करें। मेरे अकॉर्डिंग तो आपको ज़्यादा लाइट नहीं करना चाहिए। अब मैं क्या कर रही हूँ, क्योंकि अभी मैंने ये एरिया कवर नहीं किया है, ये वाला और ये वाला एरिया जहाँ पे मैंने ऑरेंज कैरेक्टर किया था, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अपना F S two two, F S two two shade मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। कहाँ पे, अपने पूरे फेस पे एफ एस टू टू, इसको हल्का सा लाइट देने के लिए, अगर मेरा मेकअप थोड़ा लाइट हो जाए। ये ऑप्शनल है क्योंकि कुछ पर्सन चाहते हैं कि वो गोरे दिखें, तो सबसे पहले आपको अपनी स्किन टोन का ही फाउंडेशन लगाना पड़ेगा और तभी आप एक लाइट शेड चूज़ कर सकते हैं। अब आप देखिए, एक शेड लाइटर लिया है, पहले मैंने मेरी ही शेड का लिया था क्योंकि अपनी शेड का लगाने से आपको एक फ्लॉलेस स्किन मिलती है। अब आपने क्या करना है, सेम ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड करना है, just dab formation, dab formation में आप उसे ब्लेंड करेंगे। देखिए लाइट हो गया ना, पहले ये था, अब यहाँ पे आ गया। और अब आपका जो मेकअप है वो ग्रे नहीं होगा। अब ये जो आपकी ये जो चीज़ थी, ये जो ये जो आपका ये वाला पार्ट होता है ना, ये वाला पार्ट, ये ये वाला पार्ट, ये वाला, ये आपकी आईज़ के इस तरह से ब्लेंड करने के लिए होता है, आईज़ के डाउन वाले डायरेक्शन में, ठीक है, इस तरह से। और ये जो राउंड वाला पार्ट होता है इससे आप और पार्ट्स को पे ब्लेंड कर सकते हो, लाइक this. ये देखिए, देन हमारा जो बेस है ये हो गया है सेट, सेट हो गया, ठीक है। कि जिसको लाइट चाहिए उसके लिए है ये, लाइट नहीं चाहिए तो आप पहले पे ही रुक जाएं। नेक्स्ट आपने क्या करना है, तो ये तो हो गया हमारा बेस सेट। इसके बाद हमारा होता है हाईलाइट। हाईलाइट हम बेस से भी करते हैं। अब हमने हाईलाइट के लिए क्या करना है कि हमने यहाँ पे अपनी, मैं यहाँ पे अपने कॉन्टोर ले रही हूँ जिसको मैं जस्ट इस एरिया में अप्लाई करूँगी, इस एरिया में इस तरह से। यहाँ पे हम करेंगे कॉन्टोर इस तरह, ठीक है। नोज़ पे भी करते हैं, यहाँ पे और यहाँ पे भी करते हैं। ये जो चीज़ है ये लिप्स भी कंटोरिंग भी करते हैं, फोरहेड ही कंटोरिंग भी करते हैं, है ना। तो फोरहेड ही कंटोरिंग मैं सिर्फ बेस सेट का था, बेस सेट का हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट ये देखिए इस तरह से। नेक्स्ट अगर आपका ब्लशर की बात करूँ तो आप यहाँ पे ब्लश कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे हल्का सा ब्लश लिया है लाइक this, इसके ऊपर, और इसको मैं करूँगी अब ब्लेंड, ठीक है ना। इसको जस्ट आपने अपने पाउडर पफ की हेल्प से ही ब्लेंड करना है। लेकिन एक चीज़ और है कि आपने हाईलाइट भी करना है। हाईलाइट के लिए क्या करेंगे, अब सेम इसको इस तरह से डैब फॉर्मेशन में करें और ब्लेंड करें। ये आपका प्रॉपरली यहाँ पे ब्लेंड हो जाएगा।
इसी फॉर्मेशन में आपको डैप डैप करके ब्लेंड करना है। Like this and forehead. जहाँ पे आपको शेडो क्रिएट करनी होती है वहाँ पे आप कॉन्टोरिंग करते हैं। ये मैं प्रॉपरली जस्ट और आज का जो क्लास थी वो बेस सेट करने की थी जो कि मैंने आपको बताई है। इस तरह से आप अपने सेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो हमारे पास होती है हमारे जो हाईलाइट जोन, हाईलाइट हम कहाँ पे करते हैं? अपनी आइवरी शेड से। हाईलाइट दिस वन, ये वाला जो पार्ट होता है इसे हाईलाइट करना होता है, बिल्कुल इस पार्ट को, ये जो चिक्स वाला है, ये वाला जो पार्ट है कंटूर से नीचे दिस वन, ये हाईलाइट का पार्ट होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो है अपनी लिपस्टिक शेड भी अप्लाई कर लूँगी और मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमने। सो फ्रेंड्स, ये हमारा ब्लेंडर है और इसको हम जो हमारा हमने हाईलाइट एरिया लिया था उसको हमने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया लाइक this dab formation. ये वाला एरिया हमारा हाईलाइट हो जाएगा जो कि हाईलाइट दिखाई देगा, and this one also. And ये जो हमारा बेस है ये हो गया है सेट। तो इस तरह से आप ब्राइडल लुक ले सकते हैं, bridal base सेट कर सकते हैं। जब आप अपनी प्रॉपर हाईलाइट्स करोगे और प्रॉपर कॉन्टोरिंग करोगे, आई शेडो अप्लाई करोगे, तो ये बहुत ही ड्रेस वियर करोगे, ज्वेलरी वियर करोगे, हाई हेयर स्टाइल करोगे तो बहुत ही अमेजिंग लगेगा। तो फ्रेंड्स, आई होप सो कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, good bye.